आज आपके लिए हैं मैट्स का लेसं प्लान नंबर 13 एंग्रिश लेंगवेज में थीक है मतलब इससे पहले आपको 12 लेसं प्लान अप्रोड किये जा चुके हैं I hope आपने देखे भी होंगे तो आज 13 आपका lesson plan है जिसमें आप सबसे पहले आप जानते हैं lesson plan का intro दे देते हैं lesson number, class, section, school, date, subject and sub-subject इसके बाद आपका topic बताते हो आप आज आपका topic है profit and loss next आपके journal objectives आजाते हैं आप अब तक बहुत अच्छे से समझ गए होगे इस सारा pattern को अगर आपने पिछली वीडियोज देखी है तो देखे जर्नल objectives आपको पता है कि यह subject पर बेच्ट होते हैं long term objectives हैं आप 20 के 20 lesson plans में मतलब एक किसी subject के मान लीजे math का है तो इसके लिए यह math के lesson plan में 20 में आप same रख सकते हैं ठीक है लेकिन जो next है हमारे specific objectives वो आपके topic बदलते ही बदल जाते हैं हर lesson plan में नया topic और नया specific objectives इसके बाद teaching aid जो भी आप चीज़ें यूज़ कर रहे हैं पढ़ाते वक्त वो teaching aid में आ जाता है previous knowledge हम मनकर चलते हैं basic knowledge हर topic के बारे में बच्चे को होती है इसलिए हर lesson plan को लिखते वक्त हम उसके topic को ही बता देते हैं कि इसकी basic knowledge बच्चे students रखते हैं इसके बाद हमारे presentation शुरू होती है जिसमें सबसे पहले हमारे introductory questions आ जाते हैं अगर आपने पहले समझा हो तो बहुत अच्छी बात है वरना आप दुबारा सुन सकते हैं इसमें आपके 5 column दिए गए हैं पहला आपका column है जहां आप teaching point बताते हैं next में आप teaching point का objective बताते हैं क्या आपका objective है इसके बाद यहां आपकी activity आ जाती है question जो आप करते हैं explanation बच्चे जो answer करेंगे या कोई भी response करेंगे वो students activity में आएगा यहां आप जितनी भी method यूज़ कर रहे हैं teaching यूज़ कर रहे हैं blackboard work शो करना है इस column में शो करेंगे teaching point पढ़ाने के बाद और lesson plan के बाद में आप जब evaluation question करते हैं वो आप इस column में शो करेंगे ठीक है तो introductory question हम शुरू करते हैं जहां सारे को जो question से एक दूसरे से linked होने चाहिए maximum of five questions कर सकते हैं questions ऐसे के रहे हैं जिसका answer आपको वही मिले जो आप पाना चाहते हैं जिससे के आपका अगला question शुरू हो पाए ठीक है ऐसा नहीं है आप कोई question आप नहीं किया कि बच्चा यह answer कर देगा बच्चे ने different answer कर दिया और next question आपका उससे related था और pattern भी कड़ गया है ना तो ऐसा नहीं होना चाहिए आप खुद एक बार पढ़के देख लें अपने आपसे पूछ कर देख लें क्या वही answer मिल रहा है या अपने friends से पूछ कर देख लें अगर वो another answer दे रहे हैं इसका मतलब उस question के multi answers है तो आपको इस प्रकार से रखना है अपना question की answer वही मिले जो आप चाहते हैं जिससे आपका next question connect कर पाई शुरू हो पाई लास्ट वाला जो question है आप मानकर चलते हैं बच्चे को इस cancer नहीं आता होगा अगर बचान से दे भी देता है तो भी कोई problem नहीं है आपको वैसे ही आगे अपना lesson plan continue करना है इसके बाद आपका statement of aim आती है जहां आप बताते हैं कि आप क्या पढ़ाने वाले और introductory questions का last question भी है आपका इसी topic से connect होना चाहिए जो आप पढ़ाने वाले है इसके बाद में आपकी explanation आ जाती है आप ऐसा कर सकते हैं कि पहला जो point है teaching point है आप सीधा सीधा explanation दे दे developmentary question ना करें ठीक है लेकिन इसके बाद के जो आपके आप teaching point पढ़ाएंगे उसमें आपको developmentary question पढ़ना पढ़ेगा ठीक है तो यहां ही आपकी explanation हो गई यहां ही objective हो गई knowledge basis पर और understanding basis पर ठीक है teaching point आपने show कर दिया बच्चों के activity होगी explanation method है यह blackboard work show कर दिया और teaching point खताम होने के बाद में यह आपने एक question कर लिया evaluation question ठीक है next आपका जो teaching point है वो है formula of profit and loss आप profit and loss का formula बताना चाहते हैं आप यह teaching point developmentary question के सामने भी लिख सकते हैं क्योंकि यह developmentary question इसी topic से related है और explanation के तो सामने यह लिखा ही हुआ है ठीक है यह developmentary question हो गए उनका answer question answer method है अपने explanation दी एक दू question समझाते हुए ठीक है बच्चे ने response किया explanation method यह blackboard work हो गया फिर से teaching point खताम होने के बाद यह दो evaluation question कर लिया ओके next आप चले तो आपका next teaching point आता है profit and loss percentage जिसके लिए अपने developmentary question किये आपको answer मिला question answer method है यह अपने explanation दी है ठीक है बच्चों को समझाया है इस जो formula है percentage का उसको कैसे apply करेंगे ठीक है तो explanation आपकी यहां तक है पूरी हुई है यह आपके objective है knowledge basis पर understanding basis पर application basis पर बच्चे ने response किया explanation method है यह blackboard work आपने show कर दिया ठीक है next page आपका last page है जहां पर आपने blackboard summary के बारे हैं बताया ठीक है blackboard summary आप लिखते हैं जो भी चीज़ है वो summary में आजाती है फिर देखिए recapituality question आई जो कि प्रकर के evaluation question है यह आप सभी teaching point खतम होने के बाद में करते हैं evaluation question आप बीच-बीच में भी कर सकते हैं और एक तो लास्ट में भी कर सकते हैं लेकिन recapituality question तिर्फ और सिर्फ लास्ट में किया जाते हैं ठीक है तो यह blackboard work में show कर दिया इसके बाद last आपका आगया क्या homework या home assignment जो आपने ये show कर दिया दो question दिया आपने बच्चो करने के लिए ठीक है तो यहाँ यह आपका lesson plan complete हो गया I hope आपको help करेगा PDF आपको telegram से मिल जाएगी link description box में है PDF का sorry telegram का ठीक है कुछ अगर पूछना है तो comment कर सकते हैं इसके लावा discussion group है telegram पर वो भी जोइन कर सकते हैं okay next video मिलते हैं thanks for watching